तो कैसे हो दोस्तों, हम इस समय पढ़ रहे हैं मिडिवल हिस्ट्री, जिसमें कि हमने गुलाम वंश, उसके बाद खिलजी वंश को फ्लो चार्ट के द्वारा एक वीडियो बना करके अब इसी चैनल पर अपलोड कर दी है। Part one, part two, part third अगर आपने नहीं देखा तो पहले उसको देख लें। उसके बाद अब हम शुरू कर रहे हैं तुगलक वंश के बारे में। तुगलक वंश का जो कार्यकाल रहा था 1320 से लेकर के 1414 तक रहा था। बात करते हैं इसके संस्थापक की, तो इसका संस्थापक गयासुद्दीन तुगलक था। गयासी गयासुद्दीन तुगलक को दो अन्य नामों से भी जाना जाता है, गाजी मलिक के नाम से और मलिक उल गाजी के नाम से भी जाना जाता है। बात करते हैं इसके बारे में, गयासुद्दीन तुगलक के बारे में, तो नहर निर्माण करने वाला पहला शासक गयासुद्दीन तुगलक को कहा जाता है। बात करते हैं इसकी मृत्यु की, कैसे मृत्यु हुई, तो मृत्यु इसकी लकड़ी से निर्मित भवन के गिरने से 1325 में इसकी मृत्यु हो जाती है और इसका कार्यकाल समाप्त हो जाता है। उसके बाद मोहम्मद बिन तुगलक नेक्स्ट शासक आता है, जिसका कार्यकाल 1325 से लेकर के 1351 तक होता है। बात करते हैं मोहम्मद बिन तुगलक के बारे में कुछ पॉइंट्स की, तो ये सर्वाधिक विद्वान और शिक्षित शासक था। ये खगोल शास्त्र, गणित, आयुर्विज्ञान सहित अनेक विधाओं में निपुण था। राजधानी दिल्ली से दौलताबाद यानी देवगिरी ले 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 गया था। कई बार पूछा जाता है कि भाई राजधानी को दिल्ली से दौलताबाद यानी देवगिरी कौन लेके गया था, तो मोहम्मद बिन तुगलक लेकर गया था। इसके कुछ और भी काम हैं, जैसे कि सांकेतिक मुद्रा का प्रचलन इसने किया था 1330 ईस्वी में। अमीर ए कोही जो कि संबंधित है कृषि सुधार से, कई बार पूछा जाता है अमीर ए कोही किसने शुरुआत की थी इसकी और इसी किससे संबंधित है, दोनों ही प्रश्न हमें तैयार करके रखना है। अमीर ए कोही कृषि सुधार से संबंधित है और इसको किसने शुरू किया था, मोहम्मद बिन तुगलक ने। होली के त्यौहार में ये शामिल भी होता था। बात करते हैं इब्न बतूता, तो इब्न बतूता जो आया था वो मोहम्मद बिन तुगलक के काल में आया था और इसका जो कार्यकाल था इब्न बतूता का, जो यहाँ पर रहा था 1333 से 1347 तक रहा था। इब्न बतूता कहाँ का था ये पूछा जाता है कई बार, तो ये मोरक्को का मूल निवासी था। मोरक्को के बारे में, इब्न बतूता के बारे में थोड़ी सी बात और कर लेते हैं। इब्न बतूता मोरक्को का मूल निवासी तो था ही, साथ में पूछा था डाक का विवरण किसने दिया था, तो डाक विवरण जो दिया था सबसे पहले इब्न बतूता ने ही दिया था। और इसकी एक पुस्तक है बहुत पूछी जाती है, किताब उल रहला पुस्तक, ये किसने लिखी थी, तो ये इब्न बतूता ने ही लिखी थी। 20 मार्च 1351 को इसकी मृत्यु हो जाती है।
बीस मार्च तेरह सौ इक्यावन को इसकी मृत्यु हो जाती है। बदायूनी एक लेखक हैं जिन्होंने कि लिखा है, सुल्तान को उसकी प्रजा से और प्रजा को अपने सुल्तान से मुक्ति मिल गई। कई बार पूछा था किसने लिखा, तो बदायूनी ने। किसके बारे में, तो ये मोहम्मद बिन तुगलक के बारे में लिखा गया था। मोहम्मद बिन तुगलक की मृत्यु के बाद नेक्स्ट शासक आता है फिरोज शाह तुगलक। फिरोज शाह तुगलक का जो कार्यकाल था वो तेरह सौ इक्यावन से लेकर के तेरह सौ अट्ठासी तक इसका कार्यकाल चलता है। फिरोज शाह तुगलक के बारे में कुछ महत्वपूर्ण बातें। लहरों के सबसे बड़े जाल का निर्माण किसने कराया, अगर ये पूछा जाता है तो हमारा जवाब होगा फिरोज शाह तुगलक। सर्वप्रथम लोक निर्माण विभाग की स्थापना किसने की, तो इसका भी जवाब होगा फिरोज शाह तुगलक। कई बार पूछा जाता है कि दरबार में सबसे अधिक गुलाम थे, तो ये भी जवाब होगा फिरोज शाह तुगलक। ज़्यादा गुलाम होने के कारण इसको एक बोला भी जाता है दीवान ए बंदगान के नाम से। हक ए सर्व, जिसको बोला जाता है सिंचाई कर, लगाया था फिरोज शाह तुगलक ने। उसके बाद ब्राह्मणों पर जजिया कर लगाया इसने। रोजगार कार्य की कार्यालय की स्थापना भी की। दीवान ए खैरात की स्थापना की। फलों की गुणवत्ता सुधारने के लिए उपाय किए। बहुत सारे इन्होंने कुछ महत्वपूर्ण कार्य किए। और एक महत्वपूर्ण कार्य टोपरा तथा मेरठ से दो अशोक स्तंभ लेकर के दिल्ली लेकर के आए। अनुवाद विभाग की स्थापना की। राज्य के खर्च पर हज की व्यवस्था की। दारुल सफ़ा जो कि एक खैराती अस्पताल था उसको इन्होंने बनवाया। तो ये सब महत्वपूर्ण कार्य थे जो कि इन्होंने किए। उसके बाद बात आती है तुगलक वंश के अंतिम शासक, जिसका नाम था नसीरुद्दीन महमूद। इनका कार्यकाल था तेरह सौ चौरानवे से चौदह सौ बारह और तुगलक राजवंश का ये अंतिम शासक था। इस तरीके से तुगलक वंश यहीं पर समाप्त हो जाता है। और तुगलक वंश के बाद में जो अगला वंश है वो हम नेक्स्ट वीडियो में अपलोड करेंगे। तो अगर इस चैनल पर पहली बार आएँ और अगर ये आपकी वीडियो अच्छी लग रही है तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद।